Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम करेंगे categories and levels of planning. इसमें फर्स्ट पॉइंट रहेगा, सबसे पहले हम देखेंगे categories of planning, यानी प्लानिंग की कौन सी कौन सी categories होती है। फर्स्ट पॉइंट रहेगा strategic and functional planning. Strategic planning के अंदर क्या होता है कि इसके अंदर वो प्लानिंग आती है जो टॉप लेवल मैनेजमेंट करती है। टॉप लेवल मैनेजमेंट किस टाइप की strategic planning करती है, यानी उसमें पॉलिसीज़ प्रोसीजर्स बनाए जाते हैं और ये देखा जाता है कि कौन से कौन से रिसोर्सेज हमारे पास अवेलेबल है और कौन से हमें फ्यूचर में कराने पड़ेंगे उन ऑब्जेक्टिव्स को पूरा करने के लिए। Then functional planning. Functional planning के अंदर क्या होता है कि जो टॉप लेवल मैनेजमेंट होते हैं वो ये देखते हैं कि हमें अपने बिजनेस के अंदर कौन से कौन से फंक्शंस करने पड़ेंगे, उन चीज़ों की प्लानिंग की जाती है। जैसे कि प्रोडक्शन करना पड़ेगा, मार्केटिंग, फाइनेंस और परचेजिंग करनी पड़ेगी। ये है उनकी functional planning होगी कि हमें ये फंक्शंस करने पड़ेंगे। Long range and short range planning. Long range planning यानी लंबे टाइम की प्लानिंग करनी पड़ेगी। लंबे टाइम की प्लानिंग कौन सी होती है, जैसे इसमें सबसे पहले और जो मैनेजर्स होते हैं टॉप लेवल वाले, वो क्या करते हैं, लॉन्ग टर्म गोल्स सेट कर देते हैं। फिर ये देखते हैं कि उन गोल्स को पूरा करने के लिए उन्हें लॉन्ग टर्म में कौन सी कौन सी एक्टिविटीज़ करनी पड़ेंगी, वो उनकी long range planning के अंदर आता है। Then short range planning यानी थोड़े टाइम के लिए प्लानिंग करना। जो मिडल लेवल या लोअर लेवल मैनेजर्स होते हैं वो क्या करते हैं कि जो टॉप लेवल मैनेजमेंट ने गोल्स सेट किए हैं उनको पूरा कैसे किया जाए, उनके लिए डिफरेंट एक्टिविटीज़ कौन सी कौन सी करनी है वो डिसाइड करते हैं। तो वो कुछ ही टाइम के लिए होती है, इसलिए उन्हें short range planning कहा जाता है। यानी कि कुछ ऐसी प्लानिंग की जाती है जिससे लॉन्ग टर्म गोल्स जो थे वो पूरे हो जाए, वो short range planning के अंदर आता है। नेक्स्ट थर्ड पॉइंट रहेगा adhoc and standard planning. Adhoc planning कौन सी प्लानिंग होती है, ये उस टाइप की प्लानिंग होती है जिसके जो एक स्पेसिफिक पर्पज़ के लिए की जाती है। ये कुछ कमेटीज़ बनाई जाती है एक सर्टेन पर्पज़ के लिए। जब वो प्रोजेक्ट, जैसे कि एक प्रोजेक्ट हो गया, जब वो प्रोजेक्ट पूरा हो जाता है इट मीन्स हमने जो प्लानिंग की थी वो हमारी सक्सेसफुल हो गई। Then standard planning, ये इसमें वो प्लान आते हैं जो प्लान बार बार यूज़ किए जाते हैं। जैसे कि प्लान्स पॉलिसीज़ बना ली, जब भी हमें कोई काम करना है तो हम उन्हीं प्रोसीजर्स को, उन्हीं प्लान्स को उठाते हैं, तो वो बार बार यूज़ किए जा रहे हैं, वो स्टैंडर्ड प्लानिंग होगी। नेक्स्ट है administrative and operational planning. Administrative planning जो मिडिल लेवल मैनेजर्स करते हैं, टॉप लेवल मैनेजमेंट ने जो गोल्स बताए उनको कैसे पूरा किया जाए, उनकी डिफरेंट एक्टिविटीज़ की प्लानिंग की जाती है, वो administrative planning आती है। नेक्स्ट रहेगा operational planning. Operational planning कौन सी होती है, लोअर लेवल मैनेजर्स करते हैं कि जो उन्हें वर्क दिया गया उनको किस तरह से पूरा किया जाए। जो एडमिनिस्ट्रेशन ने प्लान्स बनाए हैं, यानी मिडिल लेवल मैनेजर्स ने जो प्लान बनाए हैं उन पे काम किया जाता है operational planning के अंदर। मतलब कौन से कौन से एक्टिविटीज़ हमें वो करनी पड़ेगी, वो operational planning के अंदर प्लान किया जाता है। नेक्स्ट फिफ्थ पॉइंट रहेगा physical planning. इसके अंदर हम फिजिकली देखते हैं कि हमारे बिजनेस की लोकेशन क्या होगी, कहाँ पे हम अपनी बिल्डिंग बनाएंगे, कहाँ पे हम अपनी मशीन्स वगैरह रखेंगे।
नेक्स्ट सिक्स्थ पॉइंट रहेगा formal and informal planning. Formal planning के अंदर क्या होता है, ऊपर वाली हमने जो डिफरेंट प्लानिंग की categories पढ़ी वो सारी फॉर्मल के अंदर आएगी कि भाई इसके अंदर ऑब्जेक्टिव्स डिसाइड किए जाते हैं, इंटरनल कंट्रोल सिस्टम पता चल जाता है हमारी कंपनी का कैसा है। Then informal planning, informal planning जो है ये कुछ इंडिविजुअल के माइंड में होती है जिन्हें फ्यूचर में हम प्लानिंग का बेस बना के यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा आज का टॉपिक रहेगा levels of planning, यानी प्लानिंग के कौन से कौन से लेवल होते हैं। बेसिकली तीन ही लेवल होते हैं, top level planning, second level planning और थर्ड लेवल प्लानिंग। सबसे पहले देखते हैं top level planning. ये क्या है, टॉप लेवल मैनेजर्स करते हैं इस प्लानिंग को। इसके अंदर बिजनेस के लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव्स जो है उन्हें उन्हें पहले ही प्लान किया जाता है और उन ऑब्जेक्टिव्स को कैसे अचीव करना है उसके लिए डिफरेंट टाइप की पॉलिसीज़ बनाई जाती हैं। टॉप लेवल मैनेजमेंट जो है वो लॉन्ग रेंज ऑब्जेक्टिव से रिलेटेड होती है, long range planning जो है वो करते हैं। इसके अंदर ये सोचा जाता है कि हमें अपने बिजनेस के अंदर क्या करना है, जो व्हाट हमारे पास क्वेश्चन होता है ना उसका रिप्लाई हम टॉप लेवल मैनेजमेंट से लेते हैं। नेक्स्ट रहेगा सेकंड लेवल प्लानिंग। इसे हम tactical planning भी बोलते हैं। मिडिल लेवल मैनेजर्स इस प्लानिंग को करते हैं। इसमें जो टॉप लेवल मैनेजर्स ने ऑब्जेक्टिव्स सेट किए होते हैं ना, उनके बेस पे ही, उन्हीं की लिमिट्स के अंदर, फ्रेमवर्क के अंदर रह के जो मिडिल लेवल मैनेजर्स है वो प्लानिंग करता है। उन ऑब्जेक्टिव से बाहर कोई भी प्लानिंग नहीं की जाती। थर्ड रहेगा थर्ड लेवल प्लानिंग। इसे हम operational planning भी बोलते हैं। जो सेकंड लेवल मैनेजर्स ने प्लानिंग प्रोवाइड किया, जो ऑब्जेक्टिव्स प्रोवाइड किया, उन्हीं को एक्शन में किस तरह से लेके आना है, किन एक्टिविटीज़ को फॉलो करना है, वो थर्ड लेवल प्लानिंग के अंदर सोचा जाता है। इसे lower level managers प्लान करते हैं। नेक्स्ट हमारा आज का लास्ट टॉपिक रहेगा इसेंशियल स्टेप्स इन प्लानिंग, यानी प्लानिंग करते हुए किन किन स्टेप्स को फॉलो करना पड़ता है। इसमें हमारा फर्स्ट पॉइंट रहेगा एस्टेब्लिशिंग वेरीफाइएबल गोल्स और set of goals to be achieved, यानी सबसे पहले ये सेट किया जाता है कि हमारे बिजनेस के गोल्स या ऑब्जेक्टिव्स क्या होंगे, यानी बिजनेस को क्या चीज़ें अचीव करनी है। जैसे कि एक बिजनेस के डिफरेंट ऑब्जेक्टिव्स हो सकते हैं कि उसे अपनी सेल्स इंक्रीज़ करनी है, या फिर कम्युनिटी के अंदर यानी सोसाइटी के अंदर अपना कंट्रीब्यूशन इंक्रीज़ करना है, या फिर इस साल उसे कोई नया प्रोडक्ट बनाना है। तो डिफरेंट गोल्स हो सकते हैं। सबसे पहले सभी ऑर्गेनाइजेशंस को अपना गोल फिक्स करना चाहिए कि उन्हें अचीव क्या करना है। सेकंड पॉइंट रहेगा एस्टेब्लिशिंग प्लानिंग प्रीमिसेस, यानी कि हमें ये प्लान करना चाहिए कि हमारी बिल्डिंग किस टाइप की होगी, उसका ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर कैसा होगा, उसका इकोनॉमिक कंडीशंस आसपास की कैसी होंगी, एनवायरनमेंट कैसा होगा, गवर्नमेंट का कंट्रोल कैसा होगा, इस ये सब चीज़ें हमें बिजनेस प्रीमिसेस के बेस पे पता चलती है। थर्ड स्टेप रहेगा डिसाइडिंग द planning पीरियड, यानी कि जब एक मैनेजर ने ये देख लिया, टॉप लेवल मैनेजर ने ये देख लिया उसके गोल्स क्या है, प्रीमिसेस कैसी होगी, फिर उसे देखना होता है कि उसे प्लानिंग कितने टाइम के लिए करनी है। जैसे कि कुछ ऑर्गेनाइजेशन तो सिर्फ एक साल के लिए प्लानिंग करते हैं एक बारी में, लेकिन कुछ ऑर्गेनाइजेशन दो या तीन सालों की प्लानिंग एक साथ ही कर लेते हैं। वो डिपेंड करता है कि उनका बिजनेस कैसा है, किस टाइप का नेचर है बिजनेस का, क्या वो किस प्रोडक्ट में वो डील कर रहे हैं, कितना जल्दी उनका टेस्ट चेंज होता है कंज्यूमर के मन में, कितना जल्दी नहीं होता, उसके बेस पे वो प्लानिंग करते हैं। तो प्लानिंग पीरियड डिसाइड किया जाता है कि हमें एक साल के डाटा को कलेक्ट कर, करके ही सिर्फ प्लानिंग करनी है, एक साल को एज्यूम करके ही प्लानिंग करनी है, दो या तीन सालों के बारे में हमें सोच के फिर प्लानिंग करनी है, इसलिए प्लानिंग पीरियड को डिसाइड किया जाता है।
फोर्थ स्टेप रहेगा finding alternative courses of action, यानी हमारे पास डिफरेंट कौन से कौन से अल्टरनेटिव है, कौन से कौन से ऑप्शंस है, उसको देखा जाता है। जैसे कि अगर एक बिजनेस ने अपनी, अपने आप को टेक्नोलॉजी में ऊपर रखना है तो वो ये देखेंगे कि हमें फ़ॉरेन जो टेक्नीशियन है उसके साथ कोलैबोरेट करना चाहिए या फिर अपने ही जो एम्प्लॉयज़ हैं उनको फ़ॉरेन से ट्रेनिंग दिला के एक बार और फिर उस पर वर्क करना चाहिए। या फिर बिजनेस के सामने ये अल्टरनेटिव हो सकते हैं कि उन्हें अपना प्रोडक्ट कंपनी के सेल्समैन के थ्रू सेल करना है या फिर किसी इंटरमीडिएट एजेंसी के थ्रू अपना प्रोडक्ट सेल करना है। तो डिफरेंट अल्टरनेटिव कोर्सेज देखे जाते हैं कि कौन से कौन से हमारे सामने विकल्प हैं। नेक्स्ट फिफ्थ स्टेप रहेगा evaluating and selecting a course of action, यानी कि इस स्टेप के अंदर जो कंपनी के मैनेजर्स हैं वो ये देखते हैं कि कौन सा अल्टरनेट हमारे लिए बेस्ट है, कौन सा विकल्प हमारे लिए अच्छा है, हमारे बिजनेस का प्रॉफिट इंक्रीज़ करेगा, सेल इंक्रीज़ करेगा। जो सा विकल्प अच्छा होता है उसको इवेल्युएट करके देन सिलेक्ट कर लिया जाता है। नेक्स्ट स्टेप रहेगा डेवलपिंग डेरिवेटिव प्लान्स, यानी कि छोटे छोटे प्लान्स बनाए जाते हैं। लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव हमारा टॉप लेवल मैनेजर्स ने सेट कर दिया, उसके बाद मिडिल लेवल मैनेजर्स क्या करते हैं, उस लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव को जो अचीव करना है उसके लिए डिफरेंट एक्टिविटीज़ करनी है, उनके लिए छोटे छोटे प्लान बनाए जाते हैं ताकि लोअर लेवल मैनेजर्स उनको फॉलो करके बिजनेस के गोल्स को अचीव करने में हमारी हेल्प कर सके। नेक्स्ट सेवन्थ पॉइंट रहेगा measuring and controlling the progress, यानी लास्ट में क्या किया जाता है, प्रोग्रेस को मेजर करके कंट्रोल किया जाता है, कुछ स्टैंडर्ड फिक्स कर दिए जाते हैं, उसके बाद उससे कंपेयर किया जाता है कि हमने जो काम किया है, हमने हमारे जो प्लान बने हैं उन पर वर्क हो रहा है या नहीं हो रहा। अगर वर्क नहीं हो रहा तो उसके अंदर अगर हमें प्लान के अंदर थोड़ा चेंज करने की ज़रूरत है, कुछ ठीक करने की ज़रूरत है तो हम उसे ठीक कर देते हैं। और अगर हमारा प्लान पूरा का पूरा ही अनरियलिस्टिक है, यानी हम उस पर वर्क नहीं कर सकते, वो प्लान हमारा सिर्फ इमेजिनेशन है, तो उस प्लान को ही हमें चेंज करना होगा टाइमली, तभी हमारे जो प्लान्स हैं वो सक्सेसफुली वर्क कर पाएंगे। अगर हम प्लान को चेंज नहीं करेंगे सिचुएशंस के अकॉर्डिंग तो प्लानिंग करने का कोई फ़ायदा नहीं है। अगर आगे आगे बिजनेस के अंदर जो है बिजनेस एनवायरनमेंट के अंदर अगर चेंज आ रहे हैं तो प्लान के अंदर भी चेंजेस करने ज़रूरी है। तो इस पूरी प्रोसेस को फॉलो करने के बाद ही प्लानिंग की जा सकती है, यानी इस प्रोसेस को फॉलो करके ही प्लानिंग की जा सकती है। आई होप आप सभी को आज की वीडियो समझ आई होगी। समझ आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you.